नमस्कार आप देख रहे इंडिया आज तक टीवी लेग और मैं हूँ आपके साथ विजलक्षी बिनोद यादव ने फिर पेस की मानपता की एक नई मिसाल परिजनों से नाराज होकर आत्मत्या के लिए जार ही गृद मैला की बचाई जान अमेटी रेलवे स्टेशन आर्पी अप पोस्ट के कौंस्टेवल विनोद यादव ने एक वार फिर मानपता की एक नई मिसाल पेस करते विए रेल लाइन पर आत्मत्या करने के लिए लेटी एक व्रिद मैला को बचा कर फिर से नाया जीवन दान दिया है जन्पद के भीमी गाँ निवासिनी सतर वर्षी अब रिद मैला घर से नाराज होकर जान देने के लिए अमेटी रेलवे स्टेशन की पट्री पर गरदन रख कर लेट गई थी इसी दोरान प्रताप गट से मालगारी आ रही थी इस्टेशन पर तैनात आर्पियप के कौंस्टेबल विनोद कुमार यादब की नजर जैसे ही रेलवे लाइन पर लेटी वी बृद मैला पर परी लगभग सो मीटर की दूरी छनभर में तै करते हुए दोर कर विनोद यादब मौके पर पहुँचे और रंग थू आ रही मा पुचाया इस दोरान मालगारी के ड्राइवर ने सूज बूज का परीचे देते हुए अपनी रहतार काफी धीमी कर दी और महला की जान बचाने में सहता की आर्पियप चोकी पर पूचताज के दोरान महला ने अपने को भीमी गाउं की निवासनी बताया और घर से नाराज होकर जान देने की कोसिस की बात बताई आर्पियप पोस्ट के दरम चारियों ने महला के बताते हुए पते पर सूचना देकर उनके परिजनों को बुलाया और उन्हें समझा बुजाकर परिजनों के हवाले किया आपको बता दे कि वही बिनोत कुमार यादव ने जिनोंने स्टेशन पर ट्रेन पर चड़ते समय फिसल कर गिरते हुए कई यात्रियों की जान बचाई वो रेल लाइन पर कुछ उपदर्वियों द्वारा गलत मनसा से की गई कारवाई को धता बताते हुए मोंके पर पहुँचे और रेल लाइन को सही करते हुए ट्रेनों कावा गव की वज़े से अमेठी आर्पियक पोस्ट पर तैनाती के बाद से ही बड़ा वर्चर्चा में बने रहते हैं।